आज हम सब भारतिय जन्ता पाल्टी के कारेकरता टोलियों के रूप में हर दर्वाजे तक जाकर भारतिय जन्ता पाल्टी के परतियासियों के लिए वोट मांग रहे हैं और उसी कड़ी में आज मैं मेरे मंडल देक्स भाई इवरेंदर बतरा जी हमारे युवा मोर्चा के जिला देक्स आदित्य भारतिय जन्ता पाल्टी के सम्मानित कारेकरता जो इस महले के हैं वोट तोलियों के रूप में इस महले के अंदराज डोर टो डोर करके वोट मांगने के लिए भारतिय जन्ता पाल्टी के परतियासि शिरी लिला राम जी के पक्स में वोट मांगने काम कर रहे हैं अधितिय सुर्जेवालाजी कम्पीटिछन में कहीम आपने फीता जी के पुरीवार के बारे में नहीं कहा क्या किया किया तो यही निवेदन करूँगा कि वो प्रत्यासियां वो अपनी बात बताएं हमारे प्रत्यासि के बारे मां अपनी बात बता रहे हैं तो हम नहीं मानते कि किसी प्रकार का कोई मुकाबला भी इस कैथर के अंदर है जी कहीं ने कहीं ओर भी पर अंपर दोगा हुए देखिए भारतीय जनता पार्टी के कारे करता एक अनुसासीद कारे करता है जैसे ही भारतीय जनता पार्टी के लिला राम जी का टीकिट अनौस हुआ यह कोई की व somm reicht कहें है fellowship सबी मिलकर उन्हें जितवाने का भी काम करेंगे। मैं कहूंगा कि रनदीब जी के पास कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है। कि यहां आम व्यक्ति की भी चलेगी आम जो मतदाता है उसकी भी चलेगी तो भारतिय जनता पार्टी में सब की चलती है और सब अपने आराम से एक रामराज के रूप में रहते हैं आप देखिए आप खुद हमारे साथ किस प्रकार लोग बुला बुला कर हमें वोट के लिए आसवासन दे रहे हैं चाय के लिए भी बोल रहे हैं बैठने के लिए भी बोल रहे हैं हमारा सम्मान भी कर रहे हैं और वोट हम जब कहते हैं हम से पहले कह देते हैं वोट तो भाई ठोक भी सकता है। मैं तो कहूँगा ये भारतिय जनता पार्टी में इस संभव है कि एक आम परिवार का जो व्यक्ति है वो भी उच पदों पर पहुंच सकता है। मैं खुद पर भी उधार्ण लेता हूँ कि एक गैर राजनीतिक परिवार के एक आम गर के बेटे को इस प्रकार जिला धेक्स की जुम्यवारी दे कर जो भारतिय जनता पार्टी ने ये उधार्ण दिया है कि भारतिय जनता पार्टी में आप मेहनत कर सकते हैं, आप किसी भी के बारे मैं कह सकता है ये भारते जनता पार्टी में संभव है